A very good morning to all of you. Uh, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग प्लेटफॉर्म Unacademy पर। Uh, बच्चों, Unacademy ने आप लोगों के लिए जनरल स्टडीज़ की क्लास स्टार्ट की है। uh, ये क्लासेस आपके लिए ESE exam और पीएसयूज, डिफरेंट पीएसयूज के एग्जाम्स को ध्यान में रख कर के अरेंज की गई है। इस क्लास में हम लगभग सभी जनरल स्टडीज़ के टॉपिक्स कवर करेंगे और ये क्लास हमने स्टार्ट की है एनवायरनमेंट की क्लास से, because environment बहुत सारे एग्जाम्स के अंदर बहुत ज़्यादा मार्क्स में पूछा जाने लगा है। तो अब, अ, डिफ-, अ, अ, अब आज की तारीख में किसी भी एग्ज़ाम को निकालने के लिए जितना हमें अपना टेक्निकल सब्जेक्ट ज़रूरी है, उतना ही ज़रूरी जो है वो एनवायरनमेंट हो चुका है। तो I hope, अ, आपको ये क्लासेस पसंद आ रही होंगी या पसंद आएंगी और आप ध्यान से इन क्लासेस को अटेंड करेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम लग, अ, एग्ज़ाम में लगभग अब 15 मार्क्स के आसपास का एग्ज-, अ, एनवायरनमेंट पूछा जा रहा है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है। ये हमारा 21वां वीडियो है, अ, 21वीं क्लास है एनवायरनमेंट की। हम एक एक टॉपिक को कवर करते हुए एनवायरनमेंट में आगे बढ़ रहे हैं। हम बिल्कुल शुरुआत से चलकर एनवायरनमेंट में आगे बढ़ रहे हैं। अ, मैं अपना परिचय आप लोगों को दे दूं। माई सेल्फ अभिषेक शर्मा। मैं पिछले 15 साल से, अ, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज, पीएसयूज और Indian civil services IAS exam के लिए जनरल स्टडीज पढ़ा रहा हूँ। 15 साल का मेरे पास टीचिंग एक्सपीरियंस है। स्पेशली मैं environment, Indian polity, modern history और एथिक्स जैसे सब्जेक्ट्स पढ़ाने के लिए जाना जाता हूँ। तो इसीलिए यहाँ पर शुरुआत हमने एनवायरनमेंट की क्लास से की है। अ, बच्चों, अ, इसके अलावा जो है, अ, मैं यूट्यूब पर तो आप लोगों को क्लासेस दे ही रहा हूँ। इसके साथ ही साथ बच्चों आपको मालूम ही होगा Unacademy लर्निंग ऐप के बारे में। तो आपको, अ, अगर आपके पास, आपने प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर ही रखा होगा, अगर नहीं कर रखा है तो आप मुझे जो है Unacademy, आप, अ, प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप को डाउनलोड करिए और उस पर खुद को रजिस्टर करिए। आप Unacademy लर्निंग ऐप पर मुझको फॉलो कर सकते हैं, ये मेरी आईडी है, इस आईडी से आप मुझको फॉलो कर सकते हैं। नहीं तो जो है ज़्यादा अच्छा है कि इसी जो क्लास आप देख रहे हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के <clears throat> आप, अ, मेरा, अ, Unacademy लर्निंग ऐप की प्रोफाइल का लिंक दे रखा है, आप उस लिंक से सीधे मेरे प्रोफाइल पर जा सकते हैं और मुझको वहां जा कर के फॉलो कर सकते हैं। अब सारी बात यह है कि मैं आपसे क्यों कह रहा हूं कि मुझको फॉलो करिए Unacademy लर्निंग ऐप पर जाकर। बच्चों, Unacademy लर्निंग ऐप पर मेरी 35 आवर्स की, अ, इस महीने 35 आवर्स की फ्री स्पेशल क्लासेस हैं, तो वहाँ पर भी जैसे मैं यहाँ पर एक एक टॉपिक को डील कर रहा हूँ, वहाँ पर जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको इन डेप्थ लेवल पर जाकर के पढ़ाया जा रहा है। तो आप फ्री स्पेशल क्लासेस का बेनिफिट Unacademy लर्निंग ऐप पर भी उठा सकते हैं। वहाँ पर जो है मैं क्विजेस करा रहा हूँ डेली, टॉपिक भी पढ़ाता हूँ, साथ ही साथ क्विज कराता हूँ, तो आप उस क्विज पर अपने आप को प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे कि आपको अपना एग्जाम के लिए और तैयारी करने का अच्छे से मौका मिले। यहाँ गलती करेंगे तो वहाँ गलती नहीं करेंगे, तो इसलिए Unacademy लर्निंग ऐप पर मुझे फॉलो करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक लीजिए, उस लिंक से मेरे प्रोफाइल पर जाकर के फॉलो करिए। जब भी नई क्लास मेरी Unacademy लर्निंग ऐप पर आएगी आपको पता चल जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल आज मेरी 7:15 पर Unacademy लर्निंग ऐप पर 7:15 पीएम पर क्लास है, टुडे ये क्लास है, और ये क्लास जो है मेरी प्लास्टिक पॉल्यूशन पर है। प्लास्टिक पॉल्यूशन पर ये क्लास है, साथ ही साथ क्विज भी है, एक एमसीक्यू क्विज भी है, एमसीक्यू क्विज भी है। <coughs> तो मैं एनवायरनमेंट पर आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कराऊँगा, प्लस प्लास्टिक पॉल्यूशन पर क्लास भी लूँगा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिस पर एग्जाम में क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो हाँ, एक तो ये बेनिफिट उठाइए। इसके साथ ही बच्चों, ये तो हमारा Unacademy लर्निंग ऐप पर आपको बहुत सारी फ्री क्लासेस तो मिल ही रही हैं। इसके साथ ही हमारे दो पेड Subscription प्लान्स भी हैं, दो Subscription प्लान्स हैं जिनके अपने बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। जब हम फ्री प्लेटफॉर्म पर आप सोचिए इतना डेप्थ में पढ़ाते हैं, तो सोचिए कि पेड प्लेटफॉर्म पर किस हिसाब से Unacademy तैयारी करा रहा होगा। <coughs> तो प्लस Subscription प्लान में बच्चों अगर आप लेते हैं तो आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं, आपको क्रैश कोर्सेज मिलते हैं, वीकली टेस्ट मिलता है, डाउट सॉल्विंग सेशंस आपके होते हैं, सेपरेट इंग्लिश हिंदी के बैचेस भी आपको मिलते हैं। इसके अलावा अगर आप आइकॉनिक Subscription प्लान अगर हमारा लेते हैं तो आपको प्लस वाले सारे बेनिफिट्स तो मिलते ही हैं, जो प्लस के मिलते हैं वो सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। इसके अलावा आपको पर्सनल कोच की सुविधा मिलती है, जो कि एक बहुत अच्छा फैकल्टी होते हैं, जो कि जिनके पास अनुभव होता है, जो आपको बहुत अच्छे से एग्जाम के लिए गाइड कर सकते हैं, एग्जाम तक वो आपको गाइड करते हैं पर्सनल कोच। साथ ही साथ आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग इंस्ट्रक्टर्स भी मिलते हैं। एक एक सब्जेक्ट वाइज आपके डाउट क्लियरिंग करने वाले, डाउट को क्लियर करने वाले इंस्ट्रक्टर्स आपको मिलते हैं आइकॉनिक में, और सारे प्लस वाली सुविधाएँ आपको मिलती ही मिलती हैं। तो इन दोनों का ही फायदा उठाइए बच्चों। अगर आप जो है प्लस Subscription प्लान में जाते हैं तो 12 मंथ्स, 18 मंथ्स और 24 मंथ्स के प्लान्स लेने में आपको फ़ायदा होगा। आ, ये इनके चार्जेस हैं, 12 मंथ का ये है, ये 18 मंथ्स का है और ये 24 मंथ्स का है। आ, इसमें अगर आप कोड मेरा अप्लाई करते हैं ABHISHEK01, तो ये कोड अप्लाई करके आपको 10% का डिस्काउंट मिलता है।
Abhishek zero one. Unacademy learning app पर मेरी फ्री क्लासेस ओपन करने पर भी, अ, के लिए भी आपको Abhishek zero one code की ज़रूरत पड़ती है बच्चों। तो, अ, टेन परसेंट डिस्काउंट का बेनिफिट उठाइए, अ, और कोई प्लान सब्सक्राइब करिए। आगे ये पाँच परसेंट होने जा रहा है, तो अभी जो है इस जल्दी से जल्दी इस टेन परसेंट डिस्काउंट का बेनिफिट उठा लीजिए बच्चों। आइकॉनिक में भी अगर आप जो है आप पर्सनल गुरु के साथ तैयारी करना चाहते हैं तो Abhishek zero one से आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, चाहे आप बारह महीने के लिए ले रहे हो, चाहे आप चौबीस महीने के लिए ले रहे हो, ठीक है। तो Unacademy लर्निंग ऐप पर पहले तो मुझे फॉलो करिए, वहाँ पर फ्री क्लासेस का बेनिफिट मेरे से उठाइए, उस पर क्लासेस देखिए, आपको लेवल समझ में आएगा, आपको मन करे तो आप आइकॉनिक और प्लस Subscription भी ले सकते हैं। चलिए बच्चों, अब पढ़ाई शुरू की जाए। तो आज का टॉपिक हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारा टॉपिक है बच्चों Coral Reef. जिस तरह से कल का टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट था, कल की क्लास जिस भी बच्चे ने अटेंड की उसे मालूम होगा कि कल जो है हमने मैंग्रोव की क्लास की थी। जिस तरह से मैंग्रोव एक सॉल्टी वाटर के अंदर, सलाइन वाटर या ओशनिक वाटर के अंदर स्पेशल वेजिटेशन है, स्पेशल वनस्पति है, उसी तरीके से Coral Reef सलाइन वाटर के अंदर, सॉल्टी वाटर के अंदर या मरीन इकोलॉजी के अंदर जो है स्पेशल एनिमल्स हैं। So coral reefs are special animals, ये विशेष प्रकार के जानवर हैं जो कि लवणीय जल में यानी कि खारे पानी के जल में ही पाए जाते हैं। तो विशेष जीव हैं। अच्छा, विशेष जीव क्यों हैं मैं कह रहा हूँ, एक तो खारे पानी में ही पाए जाते हैं इसलिए विशेष जीव हैं। इनकी बहुत सारी उपयोगिताएँ हैं, इम्पोर्टेंस हैं। जो Coral Reefs हैं इनकी खास बात ये एक ऐसे जीव हैं कि इनके ऊपर सपोज ये Coral Reef है, ये Coral Reef है, दिस वन, ये Coral Reef है, इसके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का खोल होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का खोल होता है, इसीलिए इनको बायोटिक कैल्शियम कार्बोनेट का सबसे बड़ा सोर्स मानते हैं। Good morning Ved Prakash, good morning, good morning Rachna. तो इनको कैल्शियम कार्बोनेट का सब, बायोटिक कैल्शियम कार्बोनेट का सबसे बड़ा रिसोर्स माना जाता है। Coral Reefs को बायोटिक कैल्शियम कार्बोनेट का सबसे बड़ा रिसोर्स माना जाता है। आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? Are you getting my voice? बता दीजिएगा ना, अभी आए हो आप लोग क्लास में। तो कैल्शियम कार्बोनेट का सबसे बड़ा रिसोर्स हम इनको मानते हैं। एक क्वेश्चन तो यही। इसके अलावा देखिए Coral Reef से बहुत तरह के क्वेश्चंस बनते हैं। अब क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं पहले हम वो सोचते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस बनते हैं।
आ, एक तो ये कि Coral Reef की स्पेशलिटी क्या है, अभी उस पर बात करूँगा। Coral Reef की स्पेशलिटी क्या है, ये क्वेश्चन एक तो मैंने आपको बताया कि बायोटिक कैल्शियम कार्बोनेट का सबसे बड़ा रिसोर्स है Coral Reef. Coral Reef के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, ये क्वेश्चन आ सकता है। दूसरी चीज, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में Coral Reef को कहाँ जगह दी गई है, किस लिस्ट में जगह दी गई है, तीसरा क्वेश्चन ये बन सकता है। चौथा क्वेश्चन बन सकता है कि Coral Reefs कितने टाइप के होते हैं, ये क्वेश्चन बन जाता है। पांचवा क्वेश्चन सिम्बियोटिक रिलेशनशिप पर बनता है कि सिम्बियोटिक रिलेशनशिप क्या होती है, तो सिम्बियोटिक रिलेशनशिप पर क्वेश्चन बन जाता है। ए, पांचवा सवाल। छठा सवाल जो है, सिक्स क्वेश्चन जो है सिम्बियोटिक रिलेशनशिप के अलावा जो सिक्स क्वेश्चन है वो ये बन जाता है कि, अ, Coral Reef के साथ, अ, जो, अ, एल्गाई सिम्बियोटिक रिलेशनशिप में आती है उस एल्गाई का क्या नाम है, ये क्वेश्चन बन जाता है। इसके अलावा Coral Reef जो है किस कंडीशन के अंदर सर्वाइव करती है, यानी कि what is the essential ideal conditions for coral reef, वो क्या है, उन पर सवाल बन जाता है, ये क्वेश्चन बन जाता है। इंडिया में लक्षद्वीप के बहुत सारे आइलैंड एक स्पेशल टाइप के Coral Reef से बने हुए हैं, उस Coral Reef का नाम पूछ लेते हैं। वर्ल्ड के हाईएस्ट कोरल आइलैंड का नाम जो है वो पूछ लिया जाता है, वहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। <clears throat> उसके बाद एक टर्म आती है कोरल ब्लीचिंग, तो वहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कि what is coral bleaching, coral bleaching होता क्या है, ये क्वेश्चन बन जाता है। तो इस तरीके से तमाम सवाल हैं जो कि Coral Reef से पूछे जाते हैं। Coral Reef इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि शायद ही कोई साल होगा जिस साल Coral Reef से क्वेश्चन नहीं आया, वरना हर साल Coral Reef से क्वेश्चन आता ही आता है। तो आप इस चैप्टर को पढ़ के अपना एक क्वेश्चन तो फिक्स मानिए कि एक क्वेश्चन तो आपका होगा ही होगा बच्चों, ठीक है। साथ ही मैं आप लोगों को बता दूँ, अ, जो लोग भी क्लास में हैं, आज मेरी 7:15 पर स्पेशल क्लास है Unacademy लर्निंग ऐप पर, मेरी स्पेशल क्लास है 7:15 पर, जिसमें मैं एमसीक्यू की प्रैक्टिस तो कराऊँगा ही कराऊँगा। सा-, अ, एक टॉपिक है प्लास्टिक पॉल्यूशन, प्लास्टिक पॉल्यूशन पर मेरी एक स्पेशल lecture है। प्लास्टिक पॉल्यूशन पर वहाँ पे एक स्पेशल टॉपिक्स लेता हूँ, तो प्लास्टिक पॉल्यूशन पर मेरा स्पेशल, अ, lecture है, प्लस इसके साथ जो है एमसीक्यू की एक क्विज भी है, तो एक क्विज भी होगी सेवन फिफ्टीन, 7:15 से 8:45 तक डेढ़ घंटे की एक क्लास है, जिसमें क्विज भी है और जिसके अंदर जो है, आ, क्या कहते हैं एमसीक्यू की प्रिपरेशन भी कराई जाएगी आपको। तो शाम को जरूर मिलेगा Unacademy के लर्निंग ऐप पर मेरे, आ, मेरी आईडी पर। आपने अगर फॉलो कर रखा है तो आपको मैसेज आ ही जाएगा। वैसे मैं टाइमिंग बता रहा हूँ। चलिए, <clears throat> जैसे एमसीक्यू शुरू होता है ना, बच्चा लेट आता है तो उसके 3-4 क्वेश्चन छूट जाते हैं, तो फिर वो उस हिसाब से टैली में नहीं आ पाता।
चलिए अब शुरुआत करते हैं बच्चों। मैंने बताया कि Coral Reef स्पेशल टाइप के एनिमल्स हैं। क्यों स्पेशल टाइप के एनिमल्स हैं? क्योंकि कैल्शियम का, बायोटिक कैल्शियम कार्बोनेट का बहुत बड़ा सोर्स है, एक चीज। दूसरी स्पेशलिटी क्या है कि Coral Reef जो है शैलो वाटर में मिलते हैं, बहुत गहरे जल में नहीं मिलते, शैलो वाटर के अंदर मिलते हैं, छिछले जल के अंदर, कम गहराई वाले। कौन से जल में मिलते हैं? ऐसा पानी, ऐसा वाटर जो कि क्लियर हो, जो कि साफ हो, जिसमें सन, सनलाइट बहुत आराम से मिल रही हो, क्लियर होना चाहिए और वाटर हल्का सा गर्म होना चाहिए, यानी कि ना बहुत ज्यादा गर्म हो और ना ही ठंडा पानी हो। ठंडे पानी में भी नहीं मिलते, वार्म वाटर के अंदर मिलते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, सी वाटर में ही मिलते हैं। We can not found coral reef in the river water, fresh water के अंदर नहीं मिलते। यहीं से एक सवाल दिमाग में आए, क्वेश्चन आता है अक्सर कि why we do not found coral reef in the mouth of the river. जब कोई रिवर ओशन में गिरती है, इस पर हम बात करेंगे, जैसे ओशन है, जब कोई रिवर ओशन में गिरती है तो माउथ ऑफ द रिवर के पास हमें Coral Reefs नहीं मिलते। वो समुद्र तट पे यहाँ कहीं मिल जाएँगे, यहाँ कहीं मिल जाएँगे, but mouth of the river के पास Coral Reef नहीं मिलते हैं। तो क्यों नहीं मिलते हैं, एक क्वेश्चन ये बन जाता है। ठीक है, चलिए सो, अ, जल्दी से जरा पढ़ना स्टार्ट करते हैं। Corals are actually living animals. Coral reefs are the most diverse of all marine ecosystem. They live in tropical areas. Tropical areas मतलब गर्म areas, where the sea water is shallow, clear and warm. The coral reefs are one of the biggest producer of biotic calcium carbonate. एक क्वेश्चन का आंसर ये आ गया बच्चों, कई हर लाइन में जो है एक ना एक ना एक क्वेश्चन का आंसर आपको मिलने वाला है। The coral reefs are one of the biggest, Anushika good morning. The coral reefs are one of the biggest producer of biotic calcium carbonate. ठीक है, बायोटिक कैल्शियम कार्बोनेट का सबसे बड़ा रिसोर्स है। They are referred as the tropical rain forest of the ocean. एक और क्वेश्चन का आंसर आ गया। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि tropical rain forest of the ocean किसे कहा जाता है? Because like the tropical rain forest, they are the shelter of most of the species found in the sea. They are the, um, they are the shelter of most of the species found in the sea. देखो बच्चों, आ, एक बात समझना, जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, जैसे अमेज़न के जंगल समझिए, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है। अमेज़न के जंगल बहुत घने हैं और वहाँ पर बहुत सारी स्पीशीज की प्रजातियाँ मिलती हैं, बहुत सारी स्पीशीज वहाँ पर मिलती हैं। ऐसे ही बायोडाइवर्सिटी बहुत मिलती है। ऐसे ही ओशन में बायोडाइवर्सिटी आपको वहाँ मिलती है जहाँ पर कोरल्स होते हैं। जैसे मैं एक डायग्राम आपको आगे दिखाऊं, जैसे यहाँ कोरल्स हैं, ओशन के अंदर इस डायग्राम में आप देखो तो कोरल्स हैं, तो जहाँ पर कोरल्स होते हैं वहाँ पर आपको ओशन में सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी मिलती है। ऐसा क्यों होता है जानते हैं? उसका एक रीजन है कि जो जीव जंतु हैं वो यहाँ रहना, जो ओशनिक एनिमल्स वगैरह हैं, स्पीशीज हैं, वो यहाँ रहना पसंद करती हैं। यहाँ पर ये बच्चों को बर्थ देना पसंद करती हैं, क्योंकि ओशन की करंट आ रही है, जा रही है। अगर यहाँ कहीं ये बच्चों को डीप ओशन के अंदर अपने एग्स ले करेंगी, फिश हैं वो अपने अंडे अगर यहाँ देंगी तो पता चला अंडे उन्होंने जापान में दिए, बहते बहते यूएसए पहुँच गए। सीधी सी बात है। तो ये अब यूएसए का तो उनके पास अंडों के पास वीजा भी नहीं होगा, पासपोर्ट जापान का है और पहुँच गए वो यूएसए। तो बेसिकली यहाँ ठीक नहीं है। ये इलाका जो है यहाँ पानी रुका हुआ रहता है, बहुत तेज धाराएँ नहीं आ पाती, just because of the presence of the coral reefs. ये एक तरह की चट्टानों की तरह से पड़े रहते हैं। तो इन इलाकों में जो है अगर अ, अंडे ये जगह ढूंढ करके मछलियाँ यहाँ कहीं अंडे देती हैं तो उनके अंडे सेफ रहते हैं बेसिकली। तो यहाँ पर नए जीवों को बर्थ मिलता है, बहुत सारे जीवों का ये हैबिटेट बन जाता है, ये घर बन जाता है जहाँ बच्चे रहते हैं, माँ बाप लौट करके फिर वहीं आते हैं। तो ये बहुत सारे जीवों का घर बन जाता है। इसलिए हम कहते हैं कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, क्योंकि यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा मिलती है ओशन के कंपैरिजन। लैंड के हिसाब से तो कम होती है, बट ओशन में तो वैसे ही कम होती है, ओशन के हिसाब से यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होती है, इसलिए इनको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कहा जाता है। आई होप पॉइंट समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, अब अगले क्वेश्चन पर जा रहे हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, वो है coral has a symbiotic relationship with zooxanthellae algae. एक और क्वेश्चन का आंसर आ गया और एक अब मुझे कंसेप्ट समझाना है, कंसेप्ट समझाना है मुझको symbiotic. Coral has a symbiotic relationship with zooxanthellae algae which live upon coral in symbiotic relationship. अब इसे समझिएगा, ये तो एक शैवाल का नाम है, शैवाल मतलब काई, ये एक काई का नाम है या ये एक शैवाल का नाम है जिसे हम ज़ूक्सैंथेली एल्गाई कहते हैं, ठीक है। नाउ ज़ूक्सैंथेली एल्गाई एक एल्गाई है, एक शैवाल है। सबसे पहले हमें समझना होगा सिम्बियोटिक रिलेशनशिप। सिम्बियोटिक रिलेशनशिप क्या होता है बच्चों? सिम्बियोटिक रिलेशनशिप का मतलब है, सपोज कोई एक स्पीशी है एक्स और दूसरी स्पीशी है वाई। हो सकता है एक्स को के पास ये वन है और वाई के पास ये टू है। एक्स को के पास टू नहीं है और वाई के पास वन नहीं है।
ठीक है, y के पास वन नहीं है, x के पास टू नहीं है। अब अपने को कंप्लीट करने के लिए, अपनी जरूरतों के लिए x को वन और टू दोनों चाहिए, y को टू और वन दोनों चाहिए, ठीक है। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग एक दूसरे से समझौता कर लेते हैं एक तरीके का कि x जो है, x अपना वन y के साथ शेयर कर लेता है और y अपना टू x के साथ शेयर कर लेती है। दोनों एक दूसरे को वो दे देते हैं जो उनके पास है, वो शेयर कर लेते हैं और सामने वाले से वो ले लेते हैं उसके बदले में जो उनके पास नहीं है। इस तरीके से ये दोनों सरवाइव करने की कंडीशन में आ जाते हैं सहयोग से। इस सहयोग से दोनों एक दूसरे के साथ सरवाइव करने की कंडीशंस में आ जाते हैं। इसको बोलते हैं सिम्बियोटिक रिलेशनशिप। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कल मेरी मदर का ऑपरेशन हुआ, इट्स ट्रू, तो कल शाम को मेरी मदर का ऑपरेशन हुआ, अभी भी मेरी मदर हॉस्पिटल में है, क्लास फिक्स थी पहले से शेड्यूल थी, इसलिए मैं हॉस्पिटल से रात आ गया था, रात वाली क्लास ली, अभी आपकी क्लास लेकर के अब हॉस्पिटल चला जाऊंगा। My father is there. So अब डॉक्टर से मैंने ऑपरेशन कराया, मेरे पास मेडिकल नॉलेज नहीं है, मैं अपनी मदर का ऑपरेशन खुद नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। तो डॉक्टर को मेरी मदर का ऑपरेशन करने की नॉलेज है, वो कर सकते हैं। तो मुझे उनसे वो नॉलेज ले का, का यूटिलाइजेशन कराना है, वो सर्जरी स्किल्स का यूटिलाइजेशन कराना है। अब जब डॉक्टर सारे दिन मेरी मदर का ऑपरेशन और, और लोगों की मदर का ऑपरेशन करेगा, तो उसका घर चलाने के लिए जो फाइनेंशियल ज़रूरतें हैं वो कौन पूरी करेगा? तो मैंने उनको बहुत मोटी फीस कल जमा करी है। वो जो मोटी फीस जमा करी है वो क्या है, वो जो है वो बेसिकली वो उनके घर चलाने के लिए <coughs> वो उनका घर चलाने के लिए जो है बेसिकली उनको जो चाहिए वो मैंने उनको दे दिया, जिससे वो अपना हॉस्पिटल में बने रहें और लोगों का इलाज करते रहें, और मुझे जो चाहिए उन्होंने मुझे दे दिया। हम दोनों एक दूसरे के साथ आकर के सर्वाइवल की कंडीशन में आ गए। मेरी मदर सर्वाइव कर गई और डॉक्टर सर्वाइव कर गए। इसी को बोलते हैं symbiotic relationship. I hope point समझ में आया होगा। अनुशिका, मदर अभी ठीक है, अभी तो मतलब अंडर ऑब्जर्वेशन चल रही है, क्योंकि शाम साढ़े छह बजे ऑपरेशन उनका हुआ है, तो अंडर ऑब्जर्वेशन चल रही है। बट नाउ होश आ गया था, रात मैंने उनसे बात की है तो बातचीत वो नॉर्मल कर रही है, तो आई होप ठीक हो जाएंगी जल्दी। चार या तीन से चार दिन, पांच दिन उनको हॉस्पिटल में रहना होगा अभी। चलिए, तो बेसिकली अगर हम बात करें कि आ, तो ये कहलाता है सिम्बियोटिक रिलेशनशिप। आई होप आप लोगों को पॉइंट समझ में आया होगा। पॉइंट समझ में आएगा, सिम्बियोटिक समझाने के लिए मैंने यूज किया, समझ में आया तो जरा यस सर लिख दो, मुझे ये भी पता चल जाए you people are present in the class और सुबह उठ के दोबारा तो नहीं सो गए, है ना। तो उससे मुझे एक्टिविटी समझ में आएगी। बच्चों एक्टिव रहा करो, मैं खुद एक्टिव रहने की कोशिश कर ही रहा हूँ। मैं तो अभी आ, मतलब इस सारी सिचुएशन के बाद भी क्लास लेने आया हूँ। आप लोग बस एक्टिविटी इतनी शो करते रहो जिससे मुझे लगे क्लास में मौजूद हूँ, पता नहीं चलता ना यहाँ से। तो बेसिकली ठीक है, तो अब आ, उससे मुझे थोड़ा जोश भी मिलेगा। यस, तो अब पॉइंट अगर समझ में आ गया होगा तो जरा समझते हैं। अब कोरल की कंडीशन को समझते हैं। आपने सिम्बियोटिक रिलेशनशिप को समझ लिया, बहुत अच्छा। अब जरा कोरल की कंडीशन को समझते हैं बच्चों। देखो, सपोज ये ओशन वाटर है बच्चों, ये ओशन वाटर है सपोज, ठीक है, ये ओशन की सरफेस है यहाँ पर। नाउ ये जो ज़ुक्ज़ैंथेलिया एल्गाई है, ये जो एल्गाई है जिसका नाम ज़ुक्ज़ैंथेली है, ये एल्गाई बेसिकली इसके अंदर क्लोरोफिल है, इसके अंदर फोटोसिंथेसिस से खाना बनाने की कैपेसिटी है, ये फूड प्रोड्यूस कर सकता है। कब फूड प्रोड्यूस कर सकता है? जब इसको सनलाइट मिले। सनलाइट की प्रेजेंस में एल्गाई शैवाल यानी कि काई जो है, काई जो है एल्गाई, इसके अंदर भोजन बनाने की क्षमता है, ये वेजिटेशन है, ये वनस्पति है। नाउ लेकिन कब बनाएगी? जब इसको सनलाइट मिले। नाउ ये एल्गाई जो है सरफेस पर रह नहीं पाती, डूबने लगती है, नीचे की तरफ डूबने लगती है। अच्छा, सनलाइट बहुत नीचे तक जा नहीं पाती, सनलाइट ज्यादा नीचे तक जा नहीं पाती, तो जब नीचे सनलाइट नहीं जाएगी तो एल्गाई को फूड कैसे बनाएगी? फोटोसिंथेसिस में प्रॉब्लम हो जाएगी, फूड नहीं बना पाएगी, भोजन नहीं बना पाएगी तो मर जाएगी। एक प्रॉब्लम तो एल्गाई की हो गई। अब ये हमारे भाई साहब कहाँ हैं? कोरल भाई साहब ये रहे। जो हमारे कोरल भाई साहब हैं, इनको भोजन बनाना ही नहीं आता, इनके पास कैपेसिटी नहीं है, इनके पास फोटोसिंथेसिस की कैपेसिटी नहीं है, क्योंकि ये तो एनिमल है, एनिमल है तो फोटोसिंथेसिस की कैपेसिटी नहीं है। इनको तैरना आता है, इनको ऊपर फ्लोट सरफेस के आसपास फ्लोट करना आता है, ये सेल्फ सरफेस के आसपास फ्लोट करते हैं, ठीक है, तो ये सरफेस के आसपास फ्लोट करते हैं। तो अब इन पर खूब सनलाइट पड़ रही होती है क्योंकि ये सरफेस के ऊपर फ्लोट कर रहे होते हैं, एनिमल है, फ्लोट करना जानते हैं, स्विम करना जानते हैं। अब होता यह है कि एल्गाई बेचारी क्या करे, इसको भोजन बनाना आता है पर इसको सनलाइट में रहने में समस्या है, ये नीचे डूब जाएगा पानी के अंदर। तो ये दोनों आपस में संबंध बना लेते हैं। इस ये जो भाई साहब है कोरल भाई साहब, इनके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का खोल है जो कि काफी हार्ड होता है, एक चट्टान की तरह से होता है, इसीलिए रॉक की तरह से दिखाई देते हैं। तो इनके ऊपर जो है कैल्शियम कार्बोनेट का सी एस सी ओ थ्री का चट्टान रहती है। ये जो एल्गाई है, ये एल्गाई क्या करती है, ये भाई साहब इन्हें जगह देते हैं, एल्गाई इनके ऊपर जाकर के बैठ जाती है, इनके चट्टान के ऊपर जाकर के बैठ जाती है। अब इससे होता क्या है, जो सनलाइट है, ये जो सनलाइट पड़ रही होती है, ये सनलाइट एल्गाई को मिल जाती है, एल्गाई इससे भोजन बना लेती है। इस भोजन में से कुछ हिस्सा हमारा कोरल भी खाने लगता है, कुछ हिस्सा हमारा कोरल भी खाना शुरू कर देता है। तो कोरल को भी भोजन मिलने लगता है, एल्गाई भी भोजन बनाने लगता है, दोनों का काम चल जाता है। सनलाइट से एल्गाई भोजन बनाने लगता है और कोरल भी उस भोजन में से कुछ हिस्सा बटाता है, कोरल भी जिंदा रहता है, एल्गाई भी जिंदा रहता है। इस तरीके से दोनों ने सिम्बियोटिक रिलेशनशिप बना करके एक दूसरे को जिंदा रख लिया, कोरल को और ज़ूक्सैंथेलिया एल्गाई को। इस तरीके का सर्वाइवल है, तो इसलिए भी स्पेशल है Coral Reef. समझ में आया होगा पॉइंट, क्लियर? चलिए, समझ में अगर आ गया होगा तो फिर मैं जरा पढ़ाना शुरू कर दूँ। Coral has a symbiotic relationship with zooxanthellae algae, which live upon coral in symbiotic relationship. Each gives something to the other and gets something from the other. यही symbiotic relationship है। Instead of living on the sea floor, the algae lived upon the coral, which is closer to the ocean surface, so that algae gets lot of light. तो सिम्बियोटिक रिलेशनशिप समझ में आ गया होगा। नाउ अब पढ़ते हैं, एक क्वेश्चन आ जाता है, essential conditions for the coral reef. Coral reef के सर्वाइवल के लिए क्या इसेंशियल कंडीशंस हैं? तो पहली इसेंशियल कंडीशन है बच्चों सनलाइट। सबसे पहले तो sunlight is the essential condition. Sunlight चाहिए, इसीलिए कोरल के ऊपर, अ, अ, घर बना करके रहती है एल्गाई, जिससे कि, अ, अब और एल्गाई को फु-, अ, जब तक घर, अ, लाइट, सनलाइट मिलती रहेगी वो भोजन बनाती रहेगी और उस भोजन में से कोरल भी हमारा खाता रहेगा। तो सनलाइट चाहिए। ऐसे इलाकों में कोरल चली गई जहाँ अंधेरा है, वहाँ कोरल डेवलप नहीं कर पाएगी, क्योंकि एल्गाई उसके ऊपर जो है उसको खाना बनाने की जगह, मतलब खाना नहीं बना पाएगी, सनलाइट नहीं मिलेगी तो। तो सनलाइट चाहिए। That is why coral rarely developed more than 50 meter deep in the water. इसीलिए डीप ओशन में आपको कोरल रीफ्स नहीं मिलते, क्योंकि वहाँ तक सनलाइट नहीं पहुँचता। दूसरा चाहिए भाई क्लियर वाटर, क्योंकि अगर क्लियर वाटर नहीं होगा, पानी मटमैला होगा, तो जो, अ, सनलाइट है वो सही से नीचे नहीं पहुँच पाएगी, पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी। तो क्लियर वाटर चाहिए, so that proper amount of sunlight reaches the algae. Clear water चाहिए जिससे कि प्रॉपर अमाउंट ऑफ सनलाइट जो है एल्गाई तक पहुँचे। अब यहीं पर बच्चों एक क्वेश्चन आता है जो मैंने आपसे कहा था, क्वेश्चन ये आता है कि माउथ ऑफ द रिवर, जैसे सपोज ये ओशन है, ये समुद्र तट है, ये रिवर आकर के मिली, तो ये माउथ ऑफ द रिवर हुआ। या माउथ ऑफ द रिवर पर जो है यहाँ कोरल मिल जाएगा कोस्ट पर, इधर भी कोस्ट पर, अगर आइडियल कंडीशंस उसको मिल गई तो कोस्ट पर मिल जाएगा, लेकिन जहाँ रिवर का मुहाना है, जहाँ माउथ ऑफ द रिवर है, यहाँ कोरल नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर coral mouth of the river पर क्यों नहीं मिलता? इसके दो कारण हैं बच्चों। रिवर जब ओशन से मिलती है तो अपने साथ बहुत सारे सेडिमेंट्स लेकर के आती है, रेता, बालू, बजरी, मिट्टी इतनी लेकर के आती है कि उन सबसे यहाँ का पानी बहुत मटमैला हो जाता है। रिवर जब, अ, ओशन से मिलती है तो वहाँ का पानी बहुत मटमैला होता है, क्योंकि रिवर के साथ बहुत ज्यादा गाद, बालू, सेडिमेंट्स जिसे कहते हैं, सेडिमेंट्स आते हैं। तो बच्चों, अ, ये जो, अ, माउथ ऑफ द रिवर है, यहाँ पर पानी में क्लैरिटी की कमी होती है। जब वाटर क्लियर नहीं होता तो यहाँ पर कोरल को प्रॉपर सनलाइट नहीं मिलेगी। एक कारण तो कोरल के ना डेवलप होने का माउथ ऑफ द रिवर पर ये है। दूसरा, दूसरा रीजन ये है कि रिवर अपने साथ लाती है फ्रेश वाटर, और कोरल फ्रेश वाटर में डेवलप नहीं होता, कोरल सलाइन वाटर में डेवलप होता है। तो कोस्ट के किनारे कोरल को सलाइन वाटर मिल जाता है समुद्र तट के किनारे, लेकिन जहाँ भी समुद्र से रिवर मिल रही है उसके मुहाने पर बहुत सारा फ्रेश वाटर रिवर से ओशन में मिलाया जाता है, तो यहाँ पर फ्रेश वाटर की परसेंटेज काफी हाई रहती है, इसलिए कोरल, अ, रिवर के मुहाने पर नहीं मिलता है। आई होप पॉइंट समझ में आया होगा। इन दो रीजन से रिवर्स के माउथ पर कोरल रीफ्स दिखाई नहीं देते हैं। तीसरी कंडीशन है वार्म वाटर, यानी कि बहुत ज्यादा टेम्परेचर भी ना हो और बहुत कम टेम्परेचर भी ना हो, वार्म वाटर होना चाहिए। आइडियल टेम्परेचर है 20 से 32 डिग्री सेंटीग्रेड। एग्जाम के लिए ये ध्यान रखिएगा, 20 से 32 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर चाहिए जहाँ पर होगा, जिन इलाकों में है उन इलाकों के अंदर Coral Reef ओशन के अंदर मिलता है। तो corals generally live in a water having the temperature of 20 to 32 degree centigrade, 20 से 32 डिग्री सेंटीग्रेड तक कोरल सर्वाइव करते हैं। Water must be clean, it means it must be free from pollution. Pollution free होना चाहिए क्योंकि वाटर, कोरल बहुत ही सेंसिटिव होते हैं और पॉल्यूशन के कारण कोर-, कोरल ब्लीचिंग स्टार्ट हो जाती है। क्या होती है कोरल ब्लीचिंग, अभी बात करूँगा, बट पॉल्यूशन के कारण कोरल ब्लीचिंग स्टार्ट हो जाती है और जब कोरल ब्लीचिंग जरूरत से ज्यादा हो जाती है तो फिर जो है, अम, अ, कोरल के मरने की संभावनाएँ पैदा हो जाती है।
और पांचवा फ्रेश वाटर नहीं चाहिए, पांचवा चाहिए सॉल्ट वाटर, लवणीय जल, तभी समुद्री जल में ये हो पाते हैं। तो coral need salt water to survive and required a certain balance in the ratio of salt to water. That is why coral reefs are generally not seen near the mouth of river, because rivers brought heavy fresh water and sediments in the sea. अभी मैंने आपको समझाया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक क्वेश्चन आता है क्लासिफिकेशन ऑफ Coral Reefs का। Coral Reef की क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन एक बनता है, ठीक है। नाउ बच्चों, जो ये क्वेश्चन आता है कि भाई Coral Reef कितने टाइप के होते हैं, और अलग-अलग टाइप से एक क्वेश्चन आ जाता है। जैसे इंडिया में, अ, अंडमान निकोबार में कौन सा टाइप मिलता है, लक्षद्वीप के अंदर कौन सा टाइप मिलता है, अ, इस तरीके से भी सवाल बन सकता है। और वैसे भी Coral Reef कितने टाइप के होते हैं, क्यों उनके अलग-अलग टाइप हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक है, उस पर सवाल बन जाता है। तो बच्चों जनरली Coral Reef जो होता है वो चार टाइप का होता है। Coral Reef वैसे तो कई टाइप्स के होते हैं, मेजर टाइप्स जो हैं उसकी चार हैं, चार मेजर टाइप्स हैं Coral Reef की। अ, एक है बच्चों फ्रिंजिंग रीफ, एक टाइप है फ्रिंजिंग रीफ, दूसरी टाइप है बैरियर रीफ, तीसरी टाइप है एटॉल रीफ, और चौथी टाइप है पैच रीफ। पैच रीफ, चार टाइप है बच्चों Coral Reef के, चौथी टाइप है पैच रीफ, ठीक है। अब सबसे पहले समझें कि, आ, आ, फ्रिंजिंग रीफ क्या होती है। फ्रिंजिंग रीफ को समझते हैं बच्चों। बेसिकली मेरे डायग्राम से समझना, उसके बाद इस डायग्राम पर लाऊँगा आपको मैं। सपोज बच्चों ये है लैंड और ये है सी, मान लो ये समुद्र तट हुआ, ये कोस्ट हुआ, ठीक है, ये समुद्र का तट हुआ, ठीक है। नाउ जो Coral Reef है, अगर Coral Reef fringing टाइप की Coral Reef है, अगर Coral Reef fringing टाइप की Coral Reef है, तो ये Coral Reef बिल्कुल कोस्ट के किनारे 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 कोस्ट के पैरेलल जो है ये रीफ पाई जाती है। तो फ्रिंजिंग रीफ वो है जो कोस्ट के पास ही, कोस्ट के किनारे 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 पाई जाती है, इसको हम बोलते हैं फ्रिंजिंग रीफ।
फ्रिंजिंग रीफ जो कोस्ट के किनारे मिलती है, ठीक है। जरा देखिए, सपोज ये वॉल्केनो है, इसकी वजह से कोई टापू बन गया है, इस टापू का कोस्ट आ गया होगा, ये चारों तरफ ओशन है, तो बिल्कुल बहुत पास में, ज्यादा डिस्टेंस नहीं है, बिल्कुल कोस्ट के बहुत पास में आपको जो है फ्रिंजिंग रीफ दिखाई दे जाएगी। ये फ्रिंजिंग रीफ है, ये जो आपको दिख रही है ये फ्रिंजिंग रीफ है। पॉइंट समझ में आया होगा? अगर पॉइंट समझ में आ गया तो जरा दूसरा समझते हैं। दूसरा है बच्चों बैरियर रीफ। बैरियर रीफ समझने जा रहे हैं अब हम। सपोज ये लैंड है, सपोज ये लैंड है और ये सामने जो है ये, ये सपोज लैंड है और ये सी है, ठीक है, ये लैंड है, ये सी है, ये कोस्ट हुआ। नाउ अगर हम Coral Reef की बात करें, अगर हम Coral Reef की बात करें तो Coral Reef अगर बैरियर रीफ है तो लैंड के से दूर, लैंड से दूर यानी कि कोस्ट से दूर, कोस्ट के पैरेलल एक दीवार की तरह से खड़ी होगी। कोस्ट के पैरेलल एक दीवार की तरह से खड़ी होगी, इसको हम बोलते हैं बैरियर रीफ। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये कोस्ट है, ये कोस्ट है, तो बैरियर रीफ ये रहा, ये बैरियर रीफ है, कोस्ट से दूर बैरियर रीफ है, ये डीप ओशन है, ओशन का वाटर यहाँ आकर के इकट्ठा हो गया है, लॉग हो गया है। यहीं पर इस लॉग्ड वाटर में ही मछली वगैरह अपना वो बच्चे दे देती हैं, अंडे दे देती हैं, तो ये वाटर लॉग हो गया जिसको हम बोलते हैं लगून, ठीक है। तो ये लैंड है, ये कोस्ट है, कोस्ट से दूर पैरेलल जो है बैरियर रीफ कहलाती हैं, एक दीवार का काम करती हैं और इसमें आकर के पानी भर जाता है, ठीक है। तो इस तरह से समझ में आपको आ गया होगा, ये रही बैरियर रीफ है बच्चों। तो बैरियर रीफ बैरियर का काम करती हैं। आपने ग्रेट बैरियर रीफ का नाम सुना होगा। Australia is known for Great Barrier Reef. Australia का क्वींसलैंड स्टेट जो है उसके समुद्र तट के सामने हजारों किलोमीटर की जो है एक बैरियर रीफ आपको दिखाई देती है, इसीलिए उसको बोलते हैं ग्रेट बैरियर रीफ। रंग बिरंगी चट्टाने हमको दिखाई देती हैं, इसको बोलते हैं ग्रेट बैरियर रीफ। ये रंग बिरंगी चट्टाने किसकी वजह से हैं? इसके ऊपर जो ज़ैंथेली एल्गाई मिलती है, उस एल्गाई की वजह से पानी में डूबी हुई रंग बिरंगी चट्टानें हमको दिखाई देती हैं। इंडिया में जिस तरीके से ताजमहल हमारे टूरिज्म का केंद्र होता है, वैसे ही ऑस्ट्रेलिया में टूरिज्म का केंद्र ग्रेट बैरियर रीफ होती है। लोग ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट बैरियर रीफ देखने जाते हैं, तो काफी पॉपुलर है। तो वही बस बैरियर रीफ है, कोस्ट से दूर जो है। अगर आप यहाँ देखो इस डायग्राम में तो ये बैरियर रीफ है। देखो फ्रिंजिंग रीफ बिल्कुल कोस्ट से सटी हुई है और बैरियर रीफ कोस्ट से दूर है। पॉइंट क्लियर है, समझ में आई बात? ये कहलाती है barrier reef. I hope point समझ में आया होगा। तीसरा है एटॉल। तीसरी टाइप है बच्चों एटॉल। नाउ एटॉल क्या होती है बच्चों? सपोज एक कोरल ये रहा, पानी के अंदर डूबा हुआ है। सपोज ये हमारा ओशनिक वाटर है, ये कोरल है, इस कोरल की डेथ हो गई। कोरल की डेथ हो गई तो इसका जो कैल्शियम कार्बोनेट की चट्टान है वो बची रह गई। इसके ऊपर दूसरे कोरल ने अपना घर बना लिया। अगर ऐसा होता है, दूसरा कोरल रहने लगा, इसके कोरल की डेथ के बाद ये भी चट्टान बची रही, इसके ऊपर तीसरे ने अपना घर बना लिया, इसकी भी डेथ हो गई तो उसके बाद ये चट्टान बची रह गई, इसके बाद इसने अपना घर बना लिया। इस तरीके से ओशन के बाहर जो है आपको Coral Reef, अ, Coral Reef की चट्टानें बाहर निकली हुई दिख जाएंगी। इसी के बराबर में ऐसा ही पैटर्न बराबर में औरों ने बना लिया, इसी के बराबर में पैटर्न तीसरा बना लिया। अब ओशन से बाहर ये Coral Reef की चट्टानें आ गई। धीरे धीरे ये एक टापू या एक आइलैंड बन जाएगा और Coral Reef से बना हुआ आइलैंड बन जाएगा। इसको बोलते हैं एटॉल रीफ। एटॉल रीफ जो एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक बनती है वो कहलाती है एटॉल रीफ। उसमें आइलैंड बन गया। यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं, देखिए जैसे ये एटॉल रीफ बाहर आ चुकी हैं और इनके ऊपर आइलैंड बन गया, पेड़ पौधे इनके ऊपर लग चुके हैं, ट्रीज वगैरह लग चुके हैं, ये बाहर आ गई हैं। इंडिया में Lakshadweep are known for atoll islands. Lakshadweep में जो आइलैंड्स हैं उनमें कई सारे आइलैंड्स एटॉल के बने हुए हैं। हालांकि एटॉल के आइलैंड्स आपको निकोबार में भी मिल जाती है एटॉल, लेकिन लक्षद्वीप फेमस है। एक लगाना हुआ तो लक्षद्वीप आंसर को लगाएंगे। तो एटॉल जो है वो लक्षद्वीप के बहुत सारे आइलैंड्स एटॉल के बने हुए हैं। एक न्यूजीलैंड के अंदर आइलैंड है न्यू आइलैंड, न्यूजीलैंड में न्यू आइलैंड है, ये एटॉल से बना हाईएस्ट आइलैंड है। न्यूजीलैंड का न्यू आइलैंड एटॉल से बना हाईएस्ट आइलैंड है। It is the highest island made up of atoll reef. तो तीसरे टाइप हो गए बच्चों एटॉल रीफ। चौथा और समझा रहा हूं, फिर नोट्स पर चलूंगा, समझ में आया होगा।
चौथे हैं बच्चों पैचेस। पैचेस अपने नाम से पसंद, अ, समझ में आ रहे हैं, जो धब्बे की तरह से, पैचेस की तरह से, डिफरेंट पैचेस की तरह से कोस्ट के पास पड़े रहते हैं, वो पैच रीफ है। ये देखिए, ये अगर कोस्ट है, ठीक है, तो ये, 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 ये पैचेस हैं, देखिएगा, ये पैचेस रीफ है, ये पैचेस रीफ है, ठीक है। तो जो धब्बों की तरह से पड़े रहे हैं वो कहलाते हैं पैच रीफ। चलिए जरा एक बार नोट से देख लेते हैं। Depending on their location, the coral reefs are classified as fringing reef. These are contiguous with the shore and they are the most common reefs in the Andaman. Shore के बिल्कुल समुद्र तट के बिल्कुल किनारे चलने वाली फ्रिंजिंग रीफ हो गई, अंडमान में मिलती है। सेकंड हुई पैच रीफ, अभी मैंने आपको दिखा दी है। They are isolated discontinuous patches lie offshore, seen in Palk Bay, Gulf of Mannar and Gulf of Kutch. Palk Bay Tamil Nadu Sri Lanka के बीच में पड़ेगा, गल्फ ऑफ मन्नार भी जो है तमिलनाडु श्रीलंका के बीच में पड़ेगा, और गल्फ ऑफ कच्छ जो है ये गुजरात के अंदर पड़ेगा। तो पैच रीफ यहाँ पर मिलती है। तीसरी है बैरियर रीफ। बैरियर रीफ जो कि लैंड से थोड़ा दूर एक बैरियर की तरह से, एक दीवार की तरह से ओशन में दिखाई देती है। तो barrier reefs are linear offshore reef structure that run parallel to coastline and arise from submerged shell platforms. The water body between the reef and the shore is termed as lagoon. मैंने अभी आपको बताया था ये लगून है जहाँ समुद्र का पानी आकर रुक गया है, अटक गया है। Barrier reefs are seen in Nicobar and Lakshadweep. India में, इंडिया की सबसे बड़ी लेक कौन सी है बच्चों? तो वो है चिल्का लेक उड़ीसा में। वो एक लगून का ही एग्जाम्पल है, लगून टाइप की लेक है वो। तो barrier reefs are seen in Nicobar and Lakshadweep. The Great Barrier Reef of Australia are worldwide famous. They find in Queensland area. They find in Queensland area. चौथे atoll reef. Atoll are circular or semi-circular reefs that arise from subsiding seafloor platform as coral reefs building keeps ahead of subsidence. एक के डूबे होने के ऊपर दूसरा, दूसरे के ऊपर तीसरा, तीसरे के ऊपर चौथा। Their examples are of some islands of Lakshadweep and Nicobar made from atoll reef. Nicobar में भी मिलती है लेकिन मेनली लक्षद्वीप पॉपुलर है।
New island of New Zealand is the highest atoll island of the world. ठीक है। The major coral areas of India are, Bharat में कोरल कहाँ कहाँ मिलता है? Gulf of Mannar, Andaman Nicobar island, Lakshadweep, Gulf of Kutch. Gulf of Mannar, Andaman Nicobar island, Lakshadweep और गल्फ ऑफ कच्छ, यहाँ पर जो है ये हमारे मेजर कोरल एरियाज हैं। ठीक है। In these areas there are some coral reef reserves. इनमें जो है अब भारत में कुछ हिस्से हैं जहाँ पर Coral Reef रिजर्व हैं, जैसे Gulf of Mannar biosphere reserve, Mahatma Gandhi marine national park Andaman Nicobar, Gulf of Kutch marine national park, Lakshadweep, Rani Jhansi marine national park South Andaman. अब कोरल ब्लीचिंग और समझ लेते हैं बच्चों। बच्चों ब्लीचिंग का मतलब क्या होता है? ब्लीचिंग का मतलब होता है कलर का उड़ जाना, कलर खत्म हो जाना, कलर साफ कर देना। तो ब्लीचिंग क्या है? कोरल का कलर, कोरल ब्लीचिंग क्या है? कोरल का कलर उड़ जाना। अब भाई कोरल के पास क्या अपना कोई कलर होता है? कोरल का कलर कहाँ से आता है? एक्चुअली कोरल के ऊपर, कोरल के ऊपर जो एल्गाई रहती है ये उसका कलर होता है। उसके अंदर पिगमेंट होते हैं, ये क्लोरोफिल के पिगमेंट्स होते हैं और इन पिगमेंट से ही वो जो है फोटोसिंथेसिस करके फूड बनाता है। तो कलर जो है, कलर एक्चुअली एल्गाई के अंदर है। नाउ जब ड्यू टू द पॉल्यूशन, बहुत ज्यादा पॉल्यूशन बढ़ता है तो एल्गाई का ये पिगमेंट सूखने लगता है। जब एल्गाई का पिगमेंट सूखने लगता है तो ये कलर उड़ने लगता है। हमें दिखता है कि कोरल का, कोरल का कलर उड़ रहा है, चट्टानों का रंग चेंज हो रहा है। तो कलर जब उड़ने लगता है यानी कलर ब्लीच होने लगता है, इसी को हम कोरल ब्लीचिंग कहते हैं। ये अगर बहुत ज्यादा मात्रा में हो और बहुत लंबे समय तक हो तो इससे कोरल मर जाएगा। क्यों मर जाएगा? ज़ूक्सैंथेली एल्गाई जब उसका पिगमेंट सूखने लगेगा तो वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगी, फूड नहीं बना पाएगी, लंबे समय तक कोरल को फूड नहीं मिलेगा तो कोरल मर जाएगा। इसी को कोरल ब्लीचिंग कहते हैं। आजकल ओशंस में बहुत ज्यादा पॉल्यूशन बढ़ रहा है, उस वजह से कोरल ब्लीचिंग बहुत तेजी से हो रही है। So bleaching of coral occurs when the density of zooxanthellae decline or concentration of photosynthesis pigment within zooxanthellae falls.
ठीक है, तो कोरल ब्लीचिंग होती है जब जो है ज़ूक्सैंथेली की, अ, अ, में की डेंसिटी कम होने लगती है। क्यों? और कंसंट्रेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस पिगमेंट इसके अंदर गिरने लगता है। If there is coral bleach, there is about loss of 60 to 90%, तो कोरल की डेथ हो जाती है अगर कोरल ब्लीचिंग लंबे समय तक होती है तो। The Ministry of Environment and Forest of Government of India has set up National Mangrove Forest Genetic Resource Center in Odisha. The Ministry of Environment and Forest of Government of India has set up National Mangrove Forest Genetic Resource Center in Odisha. ये वैसे ही याद रख लीजिएगा, एक वैसे ही है ये वाला फैक्ट, वो गलती से वहाँ गया लेकिन वो याद रख लीजिएगा, ये याद रखिएगा। Coral reef is included in the Schedule 1 of a Wildlife Protection Act 1972, which afford the highest degree of protection. देखिए Coral Reef को इंडिकेटिव स्पीशी भी कहा जाता है। इंडिकेटिव स्पीशी जो हमें बता देती है कि उसके आसपास की इकोलॉजी कैसी चल रही है, अच्छी है खराब, क्योंकि जब पॉल्यूशन बढ़ेगा तो ये कोरल मरने लगेगा। कोरल को मरते देख करके या कोरल ब्लीचिंग को देख करके हमें समझ में आ जाएगा कि ओशनिक वाटर में पॉल्यूशन लेवल बढ़ रहा है। कोरल को हम बचाना चाहते हैं क्योंकि ये ओशन में जान रखता है, ओशन के अंदर जीव जंतुओं को, अ, के बायोडाइवर्सिटी के लिए बहुत जरूरी है। कोरल, अ, काफी इंपॉर्टेंट है, बट कोरल की, अ, जो है, कोरल की आजकल जो है ह-, हंटिंग हो रही है, कोरल को जो है उसकी फिशिंग हो रही है बहुत ज्यादा, ओशन से कोरल को काफी पकड़ा जा रहा है। क्यों? क्योंकि जो उसका बायोटिक कैल्शियम कार्बोनेट है, उस कैल्शियम कार्बोनेट को सीमेंट वगैरह की इंडस्ट्रीज में यूज किया जा रहा है, तो इकोनॉमिक वैल्यू भी कोरल की काफी है। तो आजकल उसकी हंटिंग हो रही है, उसको बचाने के लिए, उसको प्रोटेक्शन देने के लिए उसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में जगह दी गई है। शेड्यूल 1 और शेड्यूल 2 की लिस्ट 2 ये हाईएस्ट प्रोटेक्शन देती है एनिमल्स को। एनिमल्स को हाईएस्ट प्रोटेक्शन इनके अंदर मिलता है। ठीक है बच्चों, तो Coral Reefs को शेड्यूल 1 में प्रोटेक्शन दी गई है। तो अगर अब हम पीछे की तरफ देखें तो हमने क्या-क्या पढ़ा। पहले तो यही पढ़ा कि करी-, कोरल को शेड्यूल 1 में प्रोटेक्शन मिली है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के। दूसरा हमने कोरल ब्लीचिंग पढ़ा क्या होता है। तीसरा हमने बच्चों कहाँ कहाँ पर इंडिया में Coral Reefs मिलते हैं वो जगह पढ़ी, रिजर्व जो हैं, मेजर एरियाज पढ़े जहाँ पर Coral Reef इंडिया में मिलते हैं। वर्ल्ड का हाईएस्ट एटॉल, अम, हाईएस्ट एटॉल आइलैंड कहाँ है ये हमने पढ़ा। एटॉल रीफ्स क्या होती है ये पढ़ी। लक्षद्वीप हमारे एटॉल के बने हुए हैं ये हमने पढ़ा। इसके अलावा बच्चों हमने जो है बैरियर रीफ पढ़ी, हमने पैच रीफ पढ़ी, ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में पढ़ा, फ्रिंजिंग रीफ के बारे में यानी टाइप्स ऑफ Coral Reef के बारे में हमने पढ़ा। हमने इसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ी, जिन इसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स की जरूरत होती है कोरल के सर्वाइवल के लिए, वो हमने पढ़ा। क्या सनलाइट चाहिए, क्लियर वाटर, कितना टेम्परेचर, वो सब हमने पढ़ा। साथ ही साथ हमने वो रीजन भी पढ़ा कि क्यों जो है रिवर के माउथ पर कोरल का डेवलपमेंट नहीं हो पाता। इसके साथ ही साथ बच्चों हमने इस क्लास के अंदर कोरल के साथ जो एल्गाई है वो है ज़ुक्ज़ैंथेलिया एल्गाई, वो हमने पढ़ा, वो हमने उसके बारे में पढ़ा एल्गाई के बारे में। साथ ही साथ हमने जो है ये भी पढ़ा कि ये बायोटिक कैल्शियम कार्बोनेट का हाईएस्ट प्रोड्यूसर है। हमने ये भी पढ़ा कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ओशन के ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हम इनको क्यों कहते हैं। साथ ही साथ हमने बच्चों आ, आ, जो Coral Reef है, Coral Reef की खास बात पढ़ी कि ये शैलो वाटर में रहता है, क्लियर वाटर और वार्म वाटर में रहता है। इतनी सारी बातें हमने Coral Reef के बारे में समझ ली हैं। तो हर एंगल से हमने Coral Reef की इंफॉर्मेशन को गैदर किया है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये क्लास फायदेमंद लगी होगी, आपके लिए फायदेमंद होगी। टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, हर साल Coral Reef से क्वेश्चन आता ही आता है। कल मेरी सुबह यहाँ पर क्लास होगी बच्चों, कल सुबह की क्लास होगी मेरी ओजोन लेयर डिप्लीशन की क्लास होगी। कल ओजोन लेयर डिप्लीशन की क्लास होगी बच्चों मेरी। उसके साथ ही साथ आज जो है टुडे इवनिंग में, टुडे जो है सेवन फिफ्टीन पी एम पर, टुडे सेवन फिफ्टीन पी एम पर Unacademy लर्निंग ऐप पर, Unacademy लर्निंग ऐप पर मेरी स्पेशल क्लास है प्लास्टिक पॉल्यूशन की। तो Unacademy लर्निंग ऐप पर मुझको फॉलो करिए। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक ले सकते हैं जो मेरे प्रोफाइल पर आपको ले जाएगा Unacademy लर्निंग ऐप के। वहां पर मेरी आ, काफी सारी फ्री स्पेशल क्लासेस हो रही हैं जिसमें मैं कोई एक टॉपिक भी पढ़ाता हूं, साथ ही एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी मैं वहां पर करवाता हूं, क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी मैं वहां पर करवाता हूं, क्विज एक करवाता हूं जिसमें आप जो है टाइम फ्रेम के अंदर अपने आंसर्स मुझे देते रहते हैं। तो एमसीक्यू की भी प्रैक्टिस मैं कराता हूँ। तो आज शाम को सवा सात बजे Unacademy लर्निंग ऐप पर, उससे पहले आप मुझे फॉलो कर लीजिए, जिससे कि Unacademy लर्निंग ऐप पर जैसी मेरी फ्री क्लास स्पेशल क्लास आए तो आपको उसका मैसेज पहुँच जाए, तो फॉलो कर लीजिएगा। इंपॉर्टेंट क्लासेस वहाँ पर सारी क्लासेस इंपॉर्टेंट हो रही हैं। तो प्लास्टिक पॉल्यूशन और एमसीक्यू की क्लास आज शाम को सवा सात बजे Unacademy लर्निंग ऐप पर होगी। तो उम्मीद करता हूँ मैं आपसे वहाँ पर भी मुलाकात करूँगा। तो आई होप आपको मेरी क्लास पसंद आई होगी। क्लास पसंद आई हो, नोट्स आप जो है Unacademy के इस एमी गेट चैनल से ले लीजिएगा, जो टेलीग्राम चैनल है। नाउ क्लास अगर पसंद आई हो तो इतना तो कर ही दीजिएगा कि लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि लोग एनवायरनमेंट के प्रति जागरूक बने। आपका ये बहुत बड़ा योगदान एनवायरनमेंट को बचाने के लिए होगा। इसमें आपका लगेगा कुछ नहीं, सिर्फ एक बटन दबाना है। तो शेयर कर दीजिए इसको, चैनल सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए। Abhishek zero one code याद रखिए मेरी फ्री क्लास को ओपन करने के लिए। Abhishek zero one code डाल करके आप फ्री क्लास को ओपन कर सकेंगे और Subscription में आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू। कल फिर मुलाकात करेंगे। Have a very good day.